हेलो विनर्स, कैसे हैं आप सभी लोग? ओहो, खूब उछल कूद हो रही है, हैं? और चलिए अब फिर से आइए हम एक सेगमेंट शुरू करते हैं, वो है logical reasoning का। पूरी डिवाइन लाइफ एसोसिएशन टीम की ओर से ये सेगमेंट हम आपके लिए लाए हैं और ये ऐसा टॉपिक होता है जिसको कि पहले देख करके आप घबरा जाते थे, लेकिन आप कहते हैं अरे और लाओ भाई, मजा आता है। आ हा हा हा, सही पहचान गए आप। हाँ, sequencial puzzle का ये सेगमेंट है। लेकिन दोस्तों इससे पहले कि हम ये सेगमेंट शुरू करें, हम आप सभी लोगों को आपकी ढेर सारी दुआओं, प्यार, सपोर्ट और त्याग के लिए आपको दिल से बहुत धन्यवाद कहेंगे, क्योंकि इन्हीं चीजों की वजह से आज हम हैं। ये गिफ्ट्स आप हमें दिल से देते हैं। अब चलिए शुरू करते हैं इसी बात के साथ ये सेगमेंट। लिखा है study the information and answer the given questions. कुछ इंफॉर्मेशन है, उन्हें पढ़ लीजिए और आंसर दे दीजिए क्वेश्चन का। क्या कर रहे हैं आप लोग, परेशान वरेशान मत करिए। तो भैया लिखो तो मन से लिखो ना, एक जानवर बाबू, ऐसे कैसे काम चलेगा, हैं? <laughs> करना क्या है? बिल्कुल सही, लॉजिकल ऑर्डर में पहले इंफॉर्मेशन को अरेंज करिए, तब जाके आप लिख सकते हैं, है ना। चल नेक्स्ट लिखा हुआ है there are ten persons namely P Q R S T U V W X and Y. तो पी से वाई तक दस लोग हैं। They got appointment on fourteen and nineteen of different months, January, March, April, June and July, but not necessarily in the same order. तो जनवरी, मार्च, अप्रैल, जून और जुलाई के महीने की चौदह और उन्नीस तारीख को इनका अपॉइंटमेंट मिलता है। ठीक है, पहली condition, we got an appointment in a month which have odd number of days but not in January. We को ऑड नंबर वाले डे वाले महीने में अपॉइंटमेंट मिलता है, लेकिन जनवरी में नहीं। तो जनवरी के बाद वाला महीना कौन सा आया? मार्च। और इसके बाद हम ये मानते हैं कि जब जनवरी को ही छोड़ा गया और ऑड महीना बोला गया तो हम चौदह तारीख नहीं लेते हैं और अपनी ट्रिक के हिसाब से हम उन्नीस तारीख लगा देते हैं वी का अपॉइंटमेंट। ठीक, next, three person got appointment between V and W. तीन लोग जो हैं वो वी और डब्ल्यू के बीच में अपॉइंटमेंट लेते हैं। तो इस तरीके से जो डब्ल्यू है उसका अपॉइंटमेंट होगा उन्नीस जून का। ठीक, तो दो लोगों का डेटा इस तरीके से निकल आया हमारे पास। एक तो वी का कब है, वी का है उन्नीस मार्च को और जो डब्ल्यू है उसका है उन्नीस जून को। Next, T did not get appointment on even date. देखो 19 तारीख को ही टी का अपॉइंटमेंट होता है, 14 तारीख को नहीं होता है किसी भी महीने की। तो अब इतना ही हिंट दे रहा है तो इस स्टेटमेंट को पहले वाले स्टेटमेंट से मिला के उसको भुना देते हैं। Not in जनवरी बोला था ना पहले वाले स्टेटमेंट में, अब टी का यहाँ लगा देते हैं 19 जनवरी, ठीक, अपॉइंटमेंट। तो हम क्या करते हैं, इस तरह से तीन लोगों का डेटा निकाला हमने, 19 जनवरी टी, 19 मार्च वी, 19 जून को W, T V W. Next देखिए, V got appointment before W, W के पहले ही वी को अपॉइंटमेंट मिल गया है। Next, X got an appointment in the month which have odd number of days. केवल ऐसा महीना जो ऑड नंबर वाला है उस समय एक्स को अपॉइंटमेंट मिला है। तो ऑड और इवन का कॉम्बिनेशन लगा करके हम 14 मार्च मान लेते हैं एक्स का अपॉइंटमेंट। तो इस तरीके से क्या आया, देखो 19 जनवरी को टी को अपॉइंटमेंट मिला, एक्स को 14 मार्च को मिला और वी को 19 मार्च को मिला, फिर डब्ल्यू को 19 जून को मिला। Next, S got appointment on even date of the month which have even number of days. तो 14 तारीख को एस को अपॉइंटमेंट मिला, लेकिन इवन नंबर ऑफ डे वाले महीने में ही मिला। तो यानी कि हम क्या करते हैं, अब हम एस का अपॉइंटमेंट जून में लगाते हैं, ठीक। तो इस तरीके से क्या-क्या हुआ, डेटा क्या निकला, 19 जनवरी टी, फिर आपका निकला 14 मार्च एक्स, 19 मार्च वी, 19 जून को डब्ल्यू और 14 जून को एस, ठीक। Next, P got an appointment just before T. तो पी को अपॉइंटमेंट कब का मिला, 14 जनवरी को। ऐसा है जब पी का अपॉइंटमेंट जिस दिन हुआ है ना उस दिन खिचड़ी रहती है, तो आप लोग जो तिल के लड्डू है ना और लैया का जो बनाते हैं जरूर ले आइएगा उस दिन, है ना, बढ़िया से खाया वाया जाएगा, ठीक। अब चलिए फिलहाल हम डेटा मिला लेते हैं। तो पी का अपॉइंटमेंट हुआ 14 जनवरी को, टी का 19 जनवरी को, फिर एक्स का 14 मार्च को, वी का 19 मार्च को, और इसके बाद आइए जून में एस का 14 जून को, डब्ल्यू का 19 जून को। इस तरीके से निकल गया इतने लोगों का डेटा। नेक्स्ट देखिए, only two persons got an appointment between X and Y. X और वाई के बीच में दो लोगों का अपॉइंटमेंट होता है। तो एक्स का अपॉइंटमेंट है 14 मार्च का, ठीक। तो अब क्या करेंगे? 19 मार्च और 14 अप्रैल 19 अप्रैल को हुआ वाई का अपॉइंटमेंट तो अप्रैल का एक बंदा हमको मिल गया कौन? वाई ठीक? Next you got an appointment just after R but not in April and January तो यू को अप्रैल और जनवरी में अपॉइंटमेंट नहीं मिला जस्ट आफ्टर are इसको अपॉइंटमेंट मिला हुआ है। तो एक महीना ऐसा है जो कि लाइमलाइट में ही नहीं आ रहा है अभी पजल के। तो कौन सा महीना है वो बताइए? जुलाई। बिल्कुल आप बिल्कुल सही कह रहे हैं। तो आर का अपॉइंटमेंट चौदह जुलाई का मानिए और ये जो यू है उसका उन्नीस जुलाई का मानिए। ठीक? Next only three person got appointment between Q and U तो क्यू और यू के बीच में तीन लोगों का अपॉइंटमेंट हुआ है। तो इस तरह से हम क्या माने? क्यू का अपॉइंटमेंट कब का है? चौदह अप्रैल का। ठीक? तो इस तरीके से जो डेटा निकला देखिए क्या क्या है? चौदह जनवरी को अपॉइंटमेंट हुआ पी का, उन्नीस जनवरी को टी का, फिर चौदह मार्च को एक्स का, उन्नीस मार्च को वी का। अब आइए चौदह अप्रैल को क्यू का, उन्नीस अप्रैल को वाई का, फिर चौदह जून को एस का, उन्नीस जून को डब्ल्यू का अपॉइंटमेंट, फिर चौदह जुलाई आर और उन्नीस जुलाई U. Next T and U got appointment on same date but in different months. ठीक, तो ये ऐसा ही एक स्टेटमेंट था जो कि आप सभी ने कवर कर लिया है, पूरा अच्छी तरीके से सॉल्व किया है। तो चलिए आप सॉल्यूशंस में लाते हैं। जनवरी में किसका किसका अपॉइंटमेंट है बताइए, आपने क्या लिखा है? यस, वेरी गुड, पी और टी बिल्कुल सही। मार्च का सीक्वेंस बताइए। ओके, बिल्कुल सही, वी और क्या, एक्स और वी बिल्कुल सही। अप्रैल का सीक्वेंस क्यू वाई, ओके। जून का बताइए एस डब्ल्यू, और जुलाई का बताइए आहा आर एंड you. ना अब क्वेश्चंस की तरफ चलते हैं। पहला क्वेश्चन है, who got an appointment on the month which have less than thirty one days. ठीक है, ऑप्शंस आपके सामने हैं, A R, B P, C Q, D T या E, none of the above given option is correct. बताइए Q बिल्कुल सही, कमाल आंसर दिया आपने। चलिए next question if T is related to 14 January then in the same way S is related to T 14 जनवरी से रिलेटेड है और एस कब से रिलेटेड है? 19 अप्रैल, बिल्कुल सही। Next question who got appointment on the first and last day पहले और लास्ट दिन किसको किसको अपॉइंटमेंट मिला? पहले दिन मिला पी को और लास्ट दिन मिला किसको? यू को। Yes next question how many person got appointment between T and Y T और वाई के बीच में कितने लोगों को अपॉइंटमेंट मिला है? टी को कब मिला है? 19 जनवरी। और वाई को कब मिला है? 19 अप्रैल। तो 19 जनवरी? यस तीन लोगों को इस बीच में अपॉइंटमेंट मिला है टी और वाई के बीच में। बिल्कुल सही। और लास्ट क्वेश्चन है who got appointment in nineteen June nineteen June को किसको अपॉइंटमेंट मिला है? बताइए। ओ हो हो हो, अब हम क्या करें? केक कहाँ से लाएँ बताइए आप लोग। मोमबत्ती कहाँ से लाएँ? ये तो बड़ी गड़बड़ हो गई, क्योंकि यहाँ पे तो गाना गाया जा रहा है। हम भी अगर बच्चे होते, नाम हमारा होता बबलू डबलू, खाने को मिलते लड्डू, और दुनिया कहती हैप्पी बर्थडे टू you. और आपने जवाब इस तरीके से बिल्कुल सही दिया है, क्योंकि डब्ल्यू ही ऐसा पर्सन है जिसको कि 19 जून को अपॉइंटमेंट मिला था। तो चलिए आप लोग इस तरह से गाने को गा गा करके और जो भी आपके पास है खाने के लिए उसका जश्न मना करके अब कुछ गिफ्ट हमें दे दीजिए। पहला तो गिफ्ट है कि आपको बहुत अच्छा स्वास्थ्य मिले, ये भगवान से हमारी प्रार्थना है। और दूसरा गिफ्ट ये है हमारा कि आपको ढेर सारी खुशियाँ मिलें, ये भगवान से हमारी प्रार्थना है। और अगर आपको मिल गई ना तो आप साझा ज़रूर करिएगा, ताकि हम उसको कम से कम खरबों गुना बढ़ा तो सके सेलिब्रेट कर करके। आप ही अकेले अकेले बढ़ाएँगे क्या? ऐसा नहीं चलेगा। और तीसरा जो गिफ्ट है वो ये कि भगवान से हम ये मांगते हैं कि आपको ढेर सारी सफलता मिले। तो दोस्तों, इसी बात के साथ अब हम आप सभी लोगों को आपकी ढेर सारे प्यार, जुनून, सपोर्ट और दुआओं के साथ साथ आप सभी की उस सफलता के लिए आपको दिल से सलाम करते हैं, जिसकी बदौलत आप निरंतर अपनी योग्यता का झंडा गाड़ते रहते हैं। तो दोस्तों, इसी बात के साथ हम आप सभी को पूरी डिवाइन लाइट्स एसोसिएशन टीम की ओर से एक बार फिर कहेंगे, दिल से प्यार भरा नमस्कार।
Where did?